हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? Welcome to Edumansion. आज नरेंद्र मोदी जी ने Sainik School को लेकर के एक अनाउंसमेंट की अपने स्पीच में। चलिए जल्दी से देखते हैं कि वो क्या है।
मुझे लाखों बेटियों के संदेश मिलते थे कि वो भी Sainik School में पढ़ना चाहती हैं, उनके भी लिए भी सैनिक स्कूलों के दरवाजे खोले जाएँ। दो ढाई साल पहले मिजोरम के Sainik School में पहली बार बेटियों को प्रवेश देने का हमने एक छोटा सा प्रयोग प्रारंभ किया था। अब सरकार ने तय किया है कि देश के सभी सैनिक स्कूलों को देश की बेटियों के लिए भी खोल दिया जाएगा। देश के सभी सैनिक स्कूलों में अब बेटियाँ भी पढ़ेगी।
तो जैसा कि अभी आपने देखा, नरेंद्र मोदी जी ने ये अनाउंस किया है कि 2022 की aissee एग्जाम में सारी की सारी गर्ल्स भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं, गर्ल्स भी ये एग्जाम दे सकती हैं, क्योंकि अब पूरे 33 Sainik School के दरवाजे गर्ल्स के लिए भी खुले हैं। दो साल पहले जब स्टार्ट हुआ था तो कुछ Sainik School थे जहाँ पर गर्ल्स को एडमिशन दिया जाता था, लेकिन आज नरेंद्र मोदी जी ने ये अनाउंस किया है कि पूरे 33 Sainik School में गर्ल्स एडमिशन ले सकती है। और आपको ये तो पता ही होगा कि ऑलरेडी 100 नए स्कूल का, नए Sainik School, 100 न्यू Sainik School का अनाउंसमेंट हो चुका है। तो आने वाले टाइम में आपके 133 से भी ज्यादा Sainik School होने वाले हैं। आप ये सोच सकते हो कि आपकी जो सीट्स हैं वो 4-5 गुना बढ़ने वाली हैं। तो अगर आपका ड्रीम है Sainik School में एडमिशन लेना, अपने आप को कैडेट कहलाना, क्योंकि Sainik School में पढ़ने वाले हर बच्चे को कैडेट्स कहा जाता है, तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपको कैडेट बोला जाए तो आप aissee की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, अगर आप क्लास फोर्थ में हैं तो फिफ्थ में। और अगर आपको इसके लिए कोई भी गाइडेंस चाहिए तो हम यहाँ पर आपके साथ हैं। हम और हमारी पूरी टीम ने मिल करके आपके लिए एक स्पेशल वीडियो सीरीज बनाई है, जिसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, मॉड्यूल, आपके लिए test series, previous year questions, sample papers और गेस पेपर भी लाए हैं। ये सब कुछ के साथ साथ आपको लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस भी हमारे साइड से मिलते रहेंगे। तो अगर आप Sainik School की तैयारी चालू करना चाहते हैं तो आप लोग अभी ऐप डाउनलोड करके अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। तो देर किस बात की है, ठीक है। तो आपसे मिलता हूं जल्दी आपके इस कोर्स में और आपके सामने और बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता हूं Sainik School से रिलेटेड, Sainik School के कोर्स से रिलेटेड, क्रैश कोर्स, सब कुछ यहाँ पर। तब तक के लिए हँसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो सौरभ सर की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।